हेलो एवरीवन, chanachaat तो आपने बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन आज हम काले चने की एक स्पेशल chanachaat बनाएंगे जिसकी जो क्रंचीनेस है वो बिल्कुल बरकरार रहेंगे, बिना पापड़ी और बिना भुजिया के। तो चलिए इस स्पेशल जो chanachaat को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने काले चने को ओवरनाइट भिगो के रखा था। ये एक कप काले चने हैं और आप देख सकते हो कितनी बढ़िया से ये भीग चुकी है। अब काले चने को भिगोना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें एंटी न्यूट्रिएंट्स बहुत मात्रा में होती है जो कि आपके पेट ख़राब कर सकते हैं, तो इसीलिए इसे बहुत अच्छे से भिगोना बहुत ज़रूरी है। अब इस चने को हम कुकर में डालेंगे और एक कप जितना मैंने इसमें पानी लिया है और इसमें हम नमक नहीं ऐड करेंगे, इस बात का आपको ध्यान रखनी है। और थोड़ी सी फ्लेवर के लिए मैं एक तेज़पत्ता इसमें डाल रही हूँ। अभी लीड बंद करके इसे कम से कम आपको तीन से चार सीटी लगा लेनी है, क्योंकि चना अगर कम गले तो खाने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। अब इस वक्त आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ कर देना है। अब इस चने को हमें ठंडा कर लेना है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद, यानी कि इसकी सीटी निकलने के बाद आपको इसे चेक करना है एक बार कि चना अच्छे से गला है कि नहीं। यहाँ पे मैं आपको एक चना दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा गर्म है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये प्रेस हो रहा है, मतलब ये बढ़िया से गल चुकी है। अब इसे साइड में रख लेते हैं। अब इस चाट का जो मेन इंग्रेडिएंट है जो कि मसाला, वो रेडी करते हैं। वन थर्ड टेबल स्पून यहाँ पे ले रही हूँ मैं धनिया पाउडर, वन थर्ड टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन थर्ड टेबल स्पून जीरा पाउडर और यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर वन थर्ड टेबल स्पून ले रही हूँ। यहाँ पे आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो थोड़ी सी कलर के लिए। अब इन मसालों में हम क्या करेंगे, पानी ऐड करेंगे। पानी इसलिए ऐड करना है क्योंकि मसाले जो होते हैं वो ड्राई होते हैं। इसमें जब हम गर्म पानी ऐड करेंगे तो ये बिल्कुल पेस्ट के फॉर्म में हो जाएंगे, मतलब ये मसाले फूल जाएंगे। और उसके बाद इसका जो टेक्सचर है कितना बढ़िया आएगा आप देखिए। इसे अच्छे से हमें मिला लेना है और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे करीब हाफ टेबलस्पून नमक। नमक हमने चने में नहीं ऐड किया था, इस बात का आपको ध्यान रखनी है। अभी इसे अच्छे से मिक्स करके साइड में रख लेते हैं थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए। अभी कम से कम सात से आठ मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे देखिए हमारा जो चना है इसे हमने वही पानी में भिगोकर ही रखा था, क्योंकि अगर हम इसे बाहर ऐसे छान लेते पहले तो ये बहुत सूख जाता। अब क्या करेंगे, एक पैन में हम तेल लेंगे। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल लिया है टू टेबलस्पून। अब तेल थोड़ा सा गर्म होने के बाद हमने जो मसाला रखा था पानी ऐड करके उसे ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से चलाना है हमको और इसी टाइम पे आपको यहाँ पे वन थर्ड टेबल स्पून अजवाइन ऐड कर देना है। वीडियो थोड़ा सा स्किप हो गया है फ्रेंड्स, तो इसे अच्छे से मिक्स करके जब तक तेल अलग नहीं हो जाता तभी तक आपको इस तरीके से इसे मिक्स करते रहना है। अब देखिए बढ़िया से तेल अलग हो चुकी है। अब यहाँ पे चने को डायरेक्टली आपको ऐड कर देना है।
और धीरे धीरे आपको इस तरीके से पाँच से सात मिनट इस प्रोसेस को आपको करना है, क्योंकि हमने चने में नमक नहीं डाला है और इस मसाले में जो नमक है उस नमक को जैसे चने अच्छे से पी ले उसी तरीके से आपको इसे पकाना है। आप चाहे तो दो मिनट इसे ढककर भी पका सकते हो। अभी गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है और अब देख सकते हो चने बढ़िया से मसाले में कोट हो गए हैं। अब इसे हम ठंडा कर लेते हैं। इस बात का आपको यहाँ ध्यान रखनी है, गर्म चने से आपको चाट नहीं बनाना है, वरना जो हम खीरा, टमाटर और प्याज डालेंगे वो बिल्कुल क्रंची नहीं रहेंगे। अब चलिए उसे ठंडा करने के लिए साइड में रख लेते हैं। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ खीरा, थोड़े थोड़े बड़े पीसेस में मैंने कट कर लिया है क्योंकि खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा चाट में। और यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, प्याज को थोड़ा सा बड़े काटें और इसे थोड़ी देर तक फ्रीज़र में रख लें ताकि इसका जो क्रंचीनेस है वो बिल्कुल बरकरार रहे। क्योंकि हम हेल्दी चाट बना रहे हैं तो क्रंचीनेस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम पपड़ी यूज़ नहीं करेंगे। अब यहाँ पे एक टमाटर लेना है, उसे भी बड़े बड़े पीसेस में थोड़ा सा हमें कट कर लेना है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक इमली की चटनी, इंस्टेंट बनाया है मैंने। थोड़ी सी गर्म पानी में इमली को भिगो ले, वन टेबल स्पून गुड़ यानी कि जगरी और थोड़ी सी नमक मैंने इसमें डाला है। अब इसे रख लेते हैं साइड में। और यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो चना है बढ़िया से ठंडा हो गया है। एक बाउल में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे खीरा, जितना आपको ज़रूरी है उतना ही डालें। और यहाँ पे डाल देंगे हमारा प्याज और उसके साथ टमाटर को भी आपको ऐड कर देना है। और टमाटर का साइज़ आप देख सकते हो। अब इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बिल्कुल हरी हरी धनिया पत्ता, और चाट में धनिया पत्ता तो होता ही होता है। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ काला नमक और यहाँ पे चाट मसाला भी मैंने वन थर्ड टेबल स्पून ऐड किया है। अब इन सारी चीज़ों को हमें थोड़ा सा इस तरीके से मिक्स करते रहना है। देखिए इस तरीके से मिक्स कर ले इसे और इसका कलर देख सकते हो कितना बढ़िया दिख रहा है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे नींबू। अगर नींबू आपको पसंद है आप ऐड करें, अगर इमली आपको पसंद है वो ऐड करें। मैंने दोनों ही ऐड किया है। आप नींबू ऐड करने के बाद थोड़ा सा मैंने इसे मिक्स किया था। देखिए इसका टेक्सचर भी देख रहे हैं कितना सुंदर दिख रहा है। और इसके बाद मैंने जो इमली का चटनी बनाया था उसे ऐड कर रही हूँ टू टेबलस्पून। आपको अगर पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हो। वैसे इस चाट में आलू भी डाला जाता है, अगर आप आलू खाते हो तो आप आलू इसमें ऐड कर सकते हो, यानी कि उबले हुए आलू को छोटे-छोटे पीसेस में कट करके इस चाट में ऐड कर सकते हो, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट बहुत ही ज़्यादा होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा जो सुपर हेल्दी, सुपर टेस्टी और बिल्कुल परफेक्ट चना चाट बन के रेडी है। इसका जो चना है बहुत अंदर तक, मतलब एक एक चना अच्छे से गली हुई है और इसका जो खीरा और प्याज का जो क्रंचीनेस है वो बिल्कुल बरकरार है। इस रेसिपी को आपको ज़रूर ट्राई करनी है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। तो इस रेसिपी को ट्राई करें और घर पे सबको खिलाएं। अगर रेसिपी आपको पसंद आई हो फ्रेंड्स, प्लीज़ इस रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फिर मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।